जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे SSC GD previous year question का जनरल अवेयरनेस क्वेश्चन। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हो उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमेशा प्रैक्टिस करना। मैं जीए का सब कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करूंगा आपके साथ। इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए देखना, अदरवाइज समझ नहीं पाओगे। ये क्वेश्चन SSC GD 2021 में हुआ था, 16 नवंबर 2021 फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। तो देखिए first question, which of the following article of the constitution of India is related to the promotion of cooperative societies. Promotion of cooperative societies कौन सा आर्टिकल के अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर होगा option 2, 43B। 43 related to living wage etcetera for workers, 43A is related to the participation of worker in management of industries, और आपका 43B हो गया promotion of cooperative societies. Next question देखिए, which of the following nation was India's top trading partner in the financial year 2019-20। देखो ये 2021 में एग्जाम हुआ था, सो 2019 और 20 का पूछा था। अभी आपको 2021 और 22 का फाइनेंशियल ईयर याद रखना होगा। तो इस फाइनेंशियल ईयर में भी 2021-22 का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर है द यूएसए, तो याद रखना आंसर होगा यूएसए। तो इस फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर रहा है द यूएसए इंडिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, after the death of Guru Gobind Singh in 1708 the Khalsa revolt against the Mughal authority under the leadership of Guru Angad या गुरु अमरदास या बंदा बहादुर या फिर गुरु नानक देव। क्या होगा आंसर? खालसा रिवोल्ट जो हुआ था मुगल के खिलाफ, तो इसका नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर होगा Banda Bahadur, popularly known as Banda Singh Bahadur. ये खालसा आर्मी का कमांडर था। वो गुरु गोविंद सिंह जी का शिष्य बन गया और उसके एक और नाम दिया गया गुरु बख्श सिंह। उनके बारे में एक और बात जान लो, वो 15 साल की एज में गृह त्याग किया था, वो तपस्वी बनना चाहते थे और उनको एक और नाम दिया गया था माधवदास बैरागी। उन्होंने गोदावरी के किनारे नांदेड़ में एक मठ स्थापना की थी। देखिए आपका एग्जाम में प्रीवियस क्वेश्चन कुछ डायरेक्ट पूछेगा और कुछ उससे जुड़ी हुई बातें पूछ सकता है, तो मैं जो एडिशनल बताता हूँ आप ध्यान रखिए, इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who among the following founded the newspaper Sambad Kaumudi. Sambad Kaumudi Bengali weekly newspaper था, इसको स्टार्ट किया था राजा राममोहन राय ने इन 1919। देन ये 1836 में बंद हो गया था। राजा राममोहन राय इनको ए राजा का टाइटल किसने दिया था? ना अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ने राजा टाइटल दिया था। ब्राह्मण समाज की फाउंडर भी राजा राममोहन राय थे, इसको याद रखना। और फादर ऑफ बंगाल रेनाइसेंस यानी बंगाल की नव जागरण भी बोला जाता है राजा राममोहन राय को। Next question is, which of the following Set of countries participate in Malabar naval exercise 2020। Malabar exercise एक मल्टीलैटरल डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि क्वाड कंट्रीज करता है। इसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए शामिल है। अभी 2022 नवंबर मंथ में मालबार एक्सरसाइज हुआ था। ये था ट्वेंटी सिक्स एडिशन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option 4 India, Australia, Japan, USA. ये क्वाड कंट्रीज है, मालबार एक्सरसाइज करते हैं, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए। इसको याद रखना। Next question is Sarayu river is tributary of which river. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 4 शारदा रिवर। इसका सही आंसर होगा option 4 Sharda river. Sarayu river Sharda river की सहायक नदी है। शारदा रिवर को काली नदी और महाकाली रिवर भी बोला जाता है। It's originate at Kalapani in Himalaya region in Uttarakhand. एक और बात याद रखना, अयोध्या शहर सरयू नदी के तट पर स्थित है। Next question is on 26 January 2019, the Constitution of India completed 69 years of its existence. In the in this year it was amended dash times. 2019 12 जनवरी को जो अमेंडमेंट हुआ था वो कौन सी अमेंडमेंट था? तो इसका सही आंसर होगा 103rd अमेंडमेंट। ये अमेंडमेंट था regarding 10% reservation for economical weaker section. Next question is which year marks the beginning of the phase 2 of the Swachh Bharat Mission Gramin. Swachh Bharat Mission phase 2 की शुरुआत कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 2020-21। स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च हुआ था 2 अक्टूबर 2014 में at Rajghat in New Delhi by PM Modi. Next question is who among the following represents India in archery. इसका सही आंसर होगा दीपिका कुमारी। कुछ फेमस आर्चरी का नाम याद रख लीजिएगा, जैसे कि भोला बनर्जी, अतनु दास, अभिषेक वर्मा, लिम्बा राम, दीपिका कुमारी। ये सब फेमस आर्चरी प्लेयर है इंडिया की, इसको याद रखना, एग्जाम में आ सकता है। और ये जो ऑप्शन में दिया है मनिका बात्रा, ये टेबल टेनिस प्लेयर है। और Neeraj Chopra track and field athlete है जो कि जावेलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीते थे 2020 टोक्यो ओलंपिक में। और एक है सौम्यजीत घोष, ये भी टेबल टेनिस प्लेयर है इंडिया की। Next question is dash represents the height of point on eclectic art which in the 7th and 8th centuries under the Chalukya dynasty achieved a harmonious blend of architectural forms from northern and southern India. इसका सही आंसर है पट्टडकल को पट्टडकलु और रक्तपुरा भी बोला जाता है। यह एक कॉम्प्लेक्स है Hindu and Jain temple की, जो कि कर्नाटक स्टेट का बागलकोट जिले में लोकेटेड है। It is famous for eclectic art यानी उदार कला यानी mixed style in fine arts. UNESCO world heritage site में भी शामिल है group of monuments at Pattadakal in 1987 में। Next question is dash is known as viticulture. इसका सही आंसर है option 2 cultivation of grapes. अंगूर की खेती को विटिकल्चर बोला जाता है। Next question is who among the following is best known for his plays Yayati and Tughlaq. तो इसका सही आंसर है option 3 Girish Karnad. Girish Karnad India का actor, film director and writer है। गिरीश कर्नाड की फर्स्ट प्ले है ययाति, इसको 1961 में वो लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Fakir Chand Kohli who passed away in November 2020 was known as dash. तो इसका सही आंसर होगा father of Indian software IT industry. Indian IT industry का ग्रोथ में उनका काफ़ी योगदान रहा है। फकीर चंद कोहली यानी एफ सी कोहली, टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इंडिया का लार्जेस्ट सॉफ्टवेयर कंपनी है, उसका वो फर्स्ट सीईओ थे एंड को फाउंडर भी थे। उनको 2002 में पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है, इसको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in a molecular of water the ratio of the mass of hydrogen to that of oxygen is what. पानी के एक अणु में हाइड्रोजन के द्रव्यमान का ऑक्सीजन के द्रव्यमान से क्या अनुपात होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 1 एक अनुपात आठ। Next question is union minister of education launch a free mobile app called what. इसका आंसर होगा इंग्लिश प्रो। देखो ये करंट अफेयर का सवाल है, तो आप इससे जुड़ी हुई जो अभी लास्ट 1 ईयर में स्कीम हो गया और मोबाइल ऐप हो गया जो लॉन्च हुआ है उसको देख के जाना। Next question is alpha particles are double charge ions of what. Lithium या बेरिलियम या हीलियम या फिर हाइड्रोजन। तो इसका सही आंसर होगा option 3 helium. Alpha particles are double charge ions of helium. Next question is which of the following institution started the term hello initiative in November 2020। तो इसका सही आंसर होगा यूनाइटेड नेशन। यूनाइटेड नेशन ने हेलो इनिशिएटिव लॉन्च किया है। ये 2020 का करंट अफेयर क्वेश्चन है, सो अभी नहीं आएगा, आपको 2021 का करंट अफेयर पढ़ना होगा। Next question is with which of the following sports would you associated the team Kerala Blasters. तो ये तो इजी क्वेश्चन है, केरला ब्लास्टर्स एक फुटबॉल टीम है। जैसे आईपीएल होता है क्रिकेट का, वैसे इंडिया में फुटबॉल का एक टूर्नामेंट होता है आईएसएल इंडियन सुपर लीग, उसका एक टीम है केरला ब्लास्टर। ठीक है। Next question is which of the following is the traditional bamboo dance of Mizo, यानी मिजोरम का ट्रेडिशनल बैम्बो डांस इसमें कौन सा है?
तो इसका सही आंसर होगा Chheruva. Chheruva is the traditional bamboo dance of Mizoram. Next question is the third battle of Panipat between the Maratha and Ahmad Shah Durrani the ruler of Afghanistan was fought in which year? कौन सा ईयर में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा 1761। 1761 में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। किसके किसके बीच में? ये हुआ था मराठा एंड अहमद शाह दुरानी के बीच में। और सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1556 में अकबर एंड हेमू के आर्मी के बीच में। और फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1526 में, किसके बीच में? इब्राहिम लोदी एंड बाबर के बीच में हुआ था। इस लड़ाई में किसका जीत हुआ था आप कमेंट करके बताइए। जो सही आंसर देगा उस कमेंट को मैं एक हार्ट दे दूंगा ताकि आप सभी सही आंसर जान पाओगे। तो कमेंट करके बताओ फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में किसका जीत हुआ था। Next question is in November 2020 BCCI announce which company as team kit sponsor till 2023। Indian cricket team का किट स्पॉन्सर 2023 तक किसने लिया है? तो इसका सही आंसर होगा एमपीएल स्पोर्ट्स। एमपीएल यानी मोबाइल प्रीमियर लीग। यह एक इंडियन ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म है। 2008 में फाउंड किया गया था बाय साई श्रीनिवास किरण एंड शुभम मालहोत्रा, ये दोनों फाउंडर हैं। देखो एक और इम्पोर्टेंट बात है कि इंडियन नेशनल क्रिकेट टीम की ऑफिशियल स्पॉन्सर्स बहुत सारे हैं, मैं बताता हूं आपको, आप याद रखिए। एक है टीम स्पॉन्सर, ये है बाईजू। बाईजू 2023 एंड तक टीम स्पॉन्सरशिप करता है इंडियन क्रिकेट टीम का। देन स्टार स्पोर्ट्स भी स्पॉन्सरशिप करता है, television and digital broadcast rights ये सब उसके पास है, स्टार स्पोर्ट्स के पास है। देन टाइटल स्पॉन्सरशिप करता है master card, title sponsorship master card. और ऑफिशियल पार्टनर है ड्रीम इलेवन, अंबुजा सीमेंट, ह्युंडई, ये तीन हो गया official partner. Then kit sponsor MPL sports का मतलब जो क्रिकेट इक्विपमेंट्स, हेलमेट हो गया, बैट, ग्लोव, डिफरेंट गार्ड्स, ये सब किट इक्विपमेंट होता है क्रिकेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Raja Todarmal was revenue minister during the reign of which of the following Mughal emperor? तो इसका सही आंसर होगा अकबर। अकबर की रेवेन्यू मिनिस्टर थे टोडरमल और फाइनेंस मिनिस्टर भी थे टोडरमल अकबर के टाइम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, as per calculation done in 2011-12 the poverty line for a person of rural India got fixed at dash per month. In rural area अगर आपका प्रति महीने कितने इनकम से नीचे होगा तो आपको पॉवर्टी लाइन के अंदर ही रखा जाएगा। तो आंसर होगा 816 रुपीज।
1816 रुपीज। ये है poverty line in rural India. Next question देखिए, five river from Punjab enter the river at dash Mithankot in Pakistan. तो इसका सही आंसर होगा इंदस। तो पांच रिवर कौन सा है ना? सतलज, ब्यास, रवि, चेनाब, झेलम। ये सब एंटर करते हैं इंदस रिवर में at Mithankot in Pakistan. Mithankot in Pakistan में एंटर करते हैं कौन सा फाइव रिवर ना? Sutlej, Beas, Ravi, Chenab, Jhelum. Next question is which is a simple device that is used to either break the electric circuit or to complete it. Electric circuit को आइदर ब्रेक करता है और कंप्लीट करता है, वो डिवाइस क्या है, उसको क्या बोला जाता है? तो इसका सही आंसर होगा स्विच। अगर आपको इसका pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए PRA Academy, वहाँ से आपको pdf मिल जाएगा और आप रिवीजन कर पाओगे। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आपके दोस्तों के साथ इस वीडियो की लिंक को शेयर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट जरूर करना, आपके लाइक और कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट एक और शिफ्ट की क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।